हेलो गाइस, आज हम 11th स्टैंडर्ड का अकाउंट सीखने वाले हैं। वो है chapter number 9 Final Account. उसमें का क्वेश्चन नंबर फर्स्ट सीखने वाले हैं। हम लोग को मालूम है Final Account किसके लिए यूज़ करते हैं, अकाउंट रिकॉर्ड मेंटेन करने के लिए। तो हम लोग डेबिट अमाउंट और क्रेडिट अमाउंट देखेंगे, कौन सा एंट्री किधर जाएगा वो फर्स्ट ऑफ ऑल देखेंगे। From the following trial balance and Bharadwaj and sons prepare trading and profit and loss account for the year ended and balance sheet as on 31st March 2019। हम लोग को क्या दिया है, ट्रायल बैलेंस दिया है। हम लोग को क्या प्रिपेयर करना है, trading account and profit and loss account and balance sheet prepare करना है। तो हम लोग को इंटरेस्ट देखना है, कौन सा इंटरेस्ट किधर जाता है। रॉयल्टीज Trading Account, ड्राइंग्स लेस करेंगे किसमें से, लायबिलिटीज में से। Wages trading account, purchase trading account, cash asset, cash क्या है asset, sales return minus from sales, bank is a asset, insurance profit and loss, furniture asset. The next देखेंगे building asset, sundry debtors asset, bad debts profit and loss, sundry expenses profit and loss, travelling expenses profit and loss, opening stock trading account, carriage outward किधर जाएगा, प्रॉफिट एंड लॉस। अगर कैरेज इनवर्ड रहेगा तो किधर जाएगा वो, trading account. Rent is a profit and loss, salaries किधर जाएगा, प्रॉफिट एंड लॉस। बाद में देखेंगे sundry creditors is a liabilities, sales trading account credit side, purchase return minus from purchase, capital is a liabilities, bills payable liabilities, bank overdraft liabilities. और हम लोग लास्ट देखेंगे क्या है, क्लोजिंग स्टॉक कितना दिया है, 54,000। दो इफेक्ट रहेंगे, फर्स्ट किधर जाएगा, Trading Account क्रेडिट साइड और second balance sheet asset side. बाद में हम लोग देखेंगे चार्ट बनाएंगे। देखो Trading Account और प्रॉफिट एंड लॉस एक साथ करेंगे, बाद में Balance sheet का फॉर्मेट इधर है, बराबर। तो अभी हम लोग क्या करेंगे, जितना भी पहला Trading Account से सब इसमें इंक्रीज करते जाएंगे वन बाय वन। तो फर्स्ट ऑफ ऑल लिखेंगे to opening stock, सॉरी है थोड़ा, टू ओपनिंग स्टॉक कितना दिया है, 24,000। देन देखेंगे टू परचेस, हम लोग को परचेस रिटर्न भी दिया है, मालूम है ना। तो इनर में लिखेंगे 71,000, एक लाइन क्या करेंगे, लीव करेंगे, बाद में नेक्स्ट टू रॉयल्टी कितना बोला है, 4,000। देन नेक्स्ट देखेंगे टू वेजेस कितना है, 6,000 rupees. To carriage inward, outward किधर रहता है, प्रॉफिट एंड लॉस में, कितना, 400 रुपीज। तो अभी हम लोग को मालूम नहीं ये प्रॉफिट है या लॉस है। पहला सब डेबिट साइड का प्रॉफिट एंड लॉस लेंगे, पूरा डेबिट का सब पूरा क्लोज करेंगे, बाद में क्रेडिट को हम लोग हाथ लगाएंगे। तो इधर लिखेंगे एक लाइन ऊपर का एक्स्ट्रा छोड़ देंगे, हम लोग को मालूम नहीं ये प्रॉफिट आएगा कि लॉस आएगा। To salaries 16,000, to rent 1,000, to sundry expense 3,000, to insurance 1,000, to bad debts 1,000, to travelling expenses 2,000, to carriage outward 1,600। तो अभी देखेंगे डेबिट साइड मतलब पूरा टोटल क्या होगा। अभी एसेट साइड के देखेंगे सब एक एक करके। कौन सा आएगा, कैश। हम लोग को कैश कितना दिया है, 10,000। बाद में बैंक कितना है, 40,000। देन नेक्स्ट देखेंगे बिल्डिंग बोला है 1,20,000।
फर्नीचर 34,000 और सन्ड्री डेटर्स कितना बोला है? 1 लाख रुपीस। कुछ बचा है अभी? नहीं। तो अभी देखेंगे हम लोग क्रेडिट साइड सब देखेंगे। पहले देखेंगे Trading Account में कौन कौन से एंट्रीज आते हैं, तो लिखेंगे बाय सेल्स। हम लोग को सेल्स रिटर्न भी दिया है, इसके लिए क्या करेंगे, वन लाइन लीव करेंगे, मतलब छोड़ देंगे। बाद में देखेंगे कुछ दिया है क्या अभी? नहीं। तो directly profit and loss credit side कुछ दिया है क्या? नहीं। तो किधर जाएंगे? लायबिलिटी साइड। तो लिखेंगे कैपिटल कितना? 2,50,000 रुपीस। उसमें हम लोग को क्या ऐड करना रहता है? प्रॉफिट या लॉस जो आया रहता है वो। बाद में हम लोग को क्या करना है? ड्राइंग्स हम लोग को दिया है, तो ड्राइंग्स हमेशा हम लोग क्या करते हैं? माइनस करते हैं। कितना है? 10,000 रुपीस। बाद में देखेंगे सन्ड्री क्रेडिटर्स कितना है? 56,000। बाद में bills payable 20,000, bank overdraft 40,000। अभी हम लोग करेंगे क्या, जो रिटर्न्स दिए और जो क्लोजिंग स्टॉक का एक एडजस्टमेंट दिया है वो पूरा प्रिपेयर करेंगे। तो परचेस वाला करेंगे लेस रिटर्न, परचेस रिटर्न कितना दिया है? 3,000। तो remaining balance will be sixty nine, sixty eight thousand. How much remaining? 68,000. And then same sales return, how much they are given? 5,000 return. The remaining balance will be 76,000. अभी हम लोग क्या करेंगे, तो क्लोजिंग स्टॉक का एक बाकी रह गया। क्लोजिंग स्टॉक का क्या बोला है? 54,000। तो Trading Account क्रेडिट साइड तो लिखेंगे बाय क्लोजिंग स्टॉक 54,000। और सेकेंड इफेक्ट एसेट में बोला था, तो एसेट में लिखेंगे क्लोजिंग स्टॉक Fifty four thousand. तो अभी देखेंगे हम लोग सब हो गया हम लोग का एंट्रीज वगैरह। तो अभी हम लोग क्या करेंगे, पहला Trading Account क्लोज करेंगे, बाद में क्या करेंगे प्रॉफिट एंड लॉस, बाद में Balance sheet क्लोज करेंगे। तो टोटल देखेंगे अभी कितना होगा, क्रेडिट साइड का देखेंगे कितना हो रहा है, वन लाख थर्टी थाउजेंड। कितना हो रहा है, वन लाख थर्टी थाउजेंड। और इसका कितना आ रहा है डेबिट साइड का, हाँ one lakh two thousand four hundred. कितना आ रहा है, one lakh two thousand four hundred. मतलब रिमेनिंग बैलेंस विल भी क्या आ रहा है हम लोग का, प्रॉफिट आ रहा है। क्या आ रहा है, प्रॉफिट। तो लिखेंगे टू ग्रॉस प्रॉफिट, क्या लिखेंगे, कैरिड डाउन। कितना डिफरेंस आ रहा है, वन लाख थर्टी थाउजेंड में से one lakh two thousand four hundred minus करेंगे तो बचेगा twenty seven thousand six hundred. तो अभी हम लोग ट्रेडिंग प्रॉफिट एंड लॉस में क्या करेंगे, क्रेडिट साइड डालेंगे। इधर लिखेंगे by gross profit brought down, कितना, twenty seven thousand six hundred. वैसे ही देखेंगे, फिर से नीचे वाला क्लोज करेंगे, इसका कितना आएगा, twenty seven thousand six hundred ही आएगा। और इसका कितना आएगा अभी देखना पड़ेगा। तो इसका लिखेंगे ट्वेंटी क्रेडिट, हम लोग को क्रेडिट का अमाउंट मालूम है twenty seven thousand six hundred है। अभी डेबिट का अमाउंट टोटल करेंगे six hundred, six seven eight nine twelve fourteen twenty five thousand six hundred. तो रिमेनिंग बैलेंस कितना बच रहा है हम लोग का, टू थाउजेंड का डिफरेंस आ रहा है। क्रेडिट अमाउंट, डेबिट अमाउंट कितना आ रहा है, twenty five thousand six hundred, और क्रेडिट अमाउंट कितना आ रहा है, twenty seven thousand six hundred. मतलब क्रेडिट अमाउंट ज़्यादा है और डेबिट अमाउंट कम है, मतलब हम लोग का प्रॉफिट हो रहा है कितने का, two thousand net profit carried down. तो टोटल हुआ हम लोग का twenty seven thousand six hundred, difference हम लोग को मिला टू थाउजेंड। ये किधर ट्रांसफर करेंगे, कैपिटल अकाउंट में। तो करेंगे ऐड Net profit two thousand rupees, total हुआ two lakh fifty two thousand. तो माइनस करेंगे तो कितना हुआ two lakh forty two thousand. Total करेंगे अभी, देखेंगे कितना आएगा, three lakh fifty eight thousand. कितना आ रहा है, three lakh fifty eight thousand. अगर सब में कुछ भी डाउट रहेगा तो कमेंट बॉक्स में कमेंट ज़रूर कीजिएगा और लाइक और share और subscribe करना मत भूलिएगा। Thank you.